क्रिशी कानुनों के समर्थन में ट्रेक्टर रैली लेकर निकले केंद्री राज्यमंत्री रतलल कटारिया और कुर्शेत्र से सांसद नैव सनी को आज किसानों के जवर्दस्त विरोत का सामना करना बड़ा ट्रेक्टर रैली लेकर निकले भाजपा नेता जैसे ही किसानों के बीच पहुँचे तो किसानों ने जोरदार बवाल शुरू कर दिया भाजपा की ट्रेक्टर रैली को 20 सड़क करीब 2 घंटे तक रोके रखा इस दोरान किसानों और पुलिस के बीच जम कर धक्का मुकी भी हुई इस दोरान भाजपा नेताओं को काले जंटे दिखा रहे किसानों को हटाने के लिए पुलिस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी लेकिन अंत में किसानों ने खुद भाजपा नेताओं को रास्ता देने का पैसला लिया मगर इस दोरान भी किसान भाजपा नेताओं के ट्रैक्टर के साथ नारे बाजी करते चल रहे थे वहीं किसानों ने कहा कि एक तरफ सा कार कोरोनों का हवाला देकर बड़ी-बड़ी बाते कर रही है और दूसरी तरफ उनके ही नेता ट्रेक्टर रैलियां कर रहे हैं ऐसे में इन पर भी कारवाई होनी चाहिए वहीं किसानों का ये भी कहना था कि भाजपा के पास हवाई जहाज खरीदने के लिए तो पैसे हैं मगर किसानों को देने के लिए नहीं भाजपा की ट्रेक्टर रैलिय को किसानों ने काले जंडे दिखाए तो प्रदशन कारी उपर भाजपा के केंद्री राजमंत्री रतल और करारिया भड़क उठे देखिए वो कोई किसान नहीं थे वो भीन राजनेतिक दलों के बिचोलिये महां पर एक अत्रित हुए थे जिन्नोंने कानून अर्वेवस्ता को भंक करने की कोशिश की और एक पीसफूल प्रदर्शन को जो है रोकने की कोशिश की देश में डेमोक्रेसी है वो भी अपना प्रदर्शन कर रहे हैं हमने कभी उनका रास्ता नहीं रोका हमने कभी कोई उनके उपर उंगली नहीं उठाई लेकिन जब उनको हताशा ही हताशा नजर आ रही है चारों तरब तो अब वो हमले की राजनीती वे जो है उतर आये जिसका परिणाम आपको देखने को मिल है जो जूट बोल करके गए हैं, कि MSP खतम हो जाएगा, मंडी खतम हो जाएगा, अरे क्या कहूं उसको मैं, राहुल गंदी को जो मंदभुद्धी है, उसको यही मालूम नहीं है, कि जब ये लोकसभा के अंदर भी लाए थे, तब तो वो चला इटली में भाज गया था, और किसान मजबूत होगा, किसान खुसाल होगा, ये सोच नरेंदर मोदी जी की है, और उसको लेकर के जन जागरण अभियान के तहता आज हमने ट्रेक्टर मार्च निकाला था, जिसमें हजारों की संख्या में, किसान स्वय प्रेरी तो करके, आदरिया परधान मंतरी नरेंदर